हेलो दोस्तों, welcome to our channel. तो आज बहुत बहुत ज़्यादा स्पेशल दिन है। जो पुराने स्टूडेंट हैं आज वो टेस्ट देने वाले हैं, उन लोगों का है टेस्ट। पूरी तैयारी की हुई है, कल उन्होंने पूरे दिन रिवीजन किया है सैटरडे को, आज है संडे, किस तरह से रिवीजन करना है। और उन लोगों के अंदर जो डाउट था कि भैया आप लोग आप टेस्ट डिसाइड कर रहे हो या मैं प्रीवियस ईयर दे दूँ या कौन सा टेस्ट दे दूँ, इन सब चीज़ों के बारे में आज बात करने वाला हूँ। इसके अलावा किन किन बातों का ध्यान रखना है टेस्ट देते समय, इवनिंग में ही टेस्ट देना है, उससे पहले टेस्ट नहीं देना है, इन सब चीज़ों के बारे में मैं अभी बात करूंगा। उससे पहले मैं बता देता हूं कि जो नए स्टूडेंट हैं हमारे यहाँ Guidance Programme में टेस्ट सीरीज़ का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। आप लोगों को टेस्ट सीरीज़ से ही हम लोग रैंक इंप्रूव करते जा रहे हैं और हमारा मेन मकसद मार्क्स बढ़ाने से ज़्यादा फोकस है हमारा रैंक पे। आपकी रैंक को इंप्रूव करते जाना है, लगातार रैंक इंप्रूव होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि पेपर डिफिकल्ट आ जाएगा तो रैंक आप लोगों को पता है मार्क्स में ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन रैंक का हमेशा इफेक्ट पड़ता है क्योंकि उन्हीं बच्चों के साथ बैठना है। अब मैं बात कर लेता हूं टेस्ट सीरीज के बारे में। ये है हमारा कोड, ये जो, जो न्यू स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी तक टेस्ट सीरीज परचेज नहीं की है, GSP10 के नाम से हमारा ये कोड है। आप अगर इसे यूज़ करते हो तो आपको 10% का ऑफ मिल जाएगा। जो 299 वाली टेस्ट सीरीज है वो आपके लिए 269 में हो जाएगी और जो 499 वाली टेस्ट सीरीज है वो आपके लिए 449 की हो जाएगी। 10% का ऑफ मिल जाएगा, बहुत अच्छा, इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। आप लोगों को पता है टेक्स्ट बुक का बहुत सारी चीज़ें बेनिफिशियल हैं, जैसे कि हिंदी मीडियम के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा एक्सप्लेनेशन करते हैं। एक चीज़ से आपकी 10 चीज़ें क्लियर होंगी। जो मैं एक दिन का एनालिसिस करने का टाइम दे रहा हूं ना, मंडे का जो पूरा दिन है, पहले हम 5 दिन पढ़ते थे, अब हम 4 ही दिन पढ़ रहे हैं। मंडे का जो पूरा दिन दिया जा रहा है आप लोगों को, वो इसीलिए दिया जा रहा है कि आप इन डेप्थ एनालिसिस कर सको, क्योंकि इनके यहाँ इन डेप्थ है। स्टार्टिंग में आपको टाइम लगेगा लेकिन बाद में आप लोगों को टाइम कम होना शुरू हो जाएगा। अब मैं बताता हूँ सारी चीज़ें क्या क्या करनी है। तो भाई जिन लोगों ने अभी तक नहीं लिया है, आप लोग ज़रूर से ज़रूर इसे ज्वाइन कर लें। मेरे लिए बेनिफिशियल है, आपके लिए बेनिफिशियल है। और सबसे बड़ी बात यह है कि टेस्ट सीरीज अगर नहीं है तो आप लोग कुएं के मेंढक बने रह जाओगे, मतलब जिनसे कंपटीशन था वहीं करते रह जाओगे। जहां ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट मिल रहे हैं वहां पे फाइट करना सीखो, वहां लड़ना है, वहां उन लड़कों से आप लोगों को कॉम्पिटिट करना है। रिजल्ट इतने अच्छे मिल रहे हैं, मतलब हमारे टेलीग्राम ग्रुप में आप जाके ज्वाइन करो, एक बार देखो, लिंक नीचे दिया जाता है टेलीग्राम ग्रुप का भी, Playlist का भी। जिस बंदे ने Playlist देख ली है उसके बाद इतने बेस्ट रिजल्ट मिल रहे हैं कि बच्चों को खुद पर विश्वास नहीं हो रहा है कि भैया बिना पढ़े, मतलब कुछ भी नया नहीं किया है, जो मुझे आता था उसी के बेस पे 10 से 20 नंबर तक बढ़ जा रहे हैं, मतलब इतना अच्छा रिजल्ट मिल कैसे सकता है। तो आप लोग जरूर से, स्टार्टिंग में सबको मजाक लगता है, मैं भी कह रहा हूं आप लोगों को मजाक लग रहा होगा, तभी टॉपर्स नीचे आके कमेंट कर रहे हैं कि यार तू एक महीने में आके सब कुछ बता दे, हमने 2.5-3 साल में इतनी मुश्किल से वो सारी चीजें सीखी हैं और तू एक महीने में आके इन सबको बता दे। तभी मैं तुम्हें कह रहा हूं, मैं एक्सपीरियंस लिए बैठा हूं, मुझे पता है कौन सा एग्जाम कैसे हो रहा था, किस तरह से क्या क्या चीजें आ रही हैं। इस चीज का फायदा उठा लो, फ्री ऑफ कॉस्ट तुम्हें सारी चीजें मिल रही हैं।
फुल दिलो जान से लग जाओ, इसके बाद मौका नहीं आएगा। मैं तुम्हें एक वीडियो भी आएगी अभी कि हिंदी मीडियम वालों के लिए और इन सब लोगों के लिए ये Last Chance है, इससे अच्छा चांस कभी ज़िंदगी में नहीं मिलेगा। तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ छः से आठ घंटे जो मैं आपको टारगेट दे रहा हूँ उस टारगेट को कंप्लीट करते चलना और बड़े आराम से इस तरह से सिलेक्शन तक पहुंच जाओगे कि पता भी नहीं चलेगा। अब जो बच्चा 50 से 70 पर पहुंच गया उस बंदे का कॉन्फिडेंट देख रहे होगे तुम, क्या कॉन्फिडेंट बन रहा है। अब तो ये समझ रहा है कि अगर भैया को फॉलो कर लिया, 10 से 15 दिन भी साथ रह गए तो सिलेक्शन तक पहुंच गए। 70 में तो वैसे भी सिलेक्शन श्योर हो जाता है। 50 जब वो मार्क्स ला रहा था तो क्या लग रहा था उसे सिलेक्शन श्योर हो जाएगा। इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि Guidance Programme की बहुत महत्व है, बहुत महत्व है। और एक बात और, मुझे बार बार ये ना बोलना पड़े कि भैया शेयर करो शेयर करो या फिर लाइक करो लाइक करो, ये काम अपने आप किया करो, टाइम वेस्ट होता है मेरा भी तुम्हारा भी। अगर मैं तुम लाइक नहीं करोगे मैं वीडियो में बोलूंगा तुम्हारा टाइम वेस्ट होगा। तो रोज़ रोज़ ये चीज़ें ना बोलनी पड़े, अपने आप से कुछ चीज़ें किया करो। जब मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ तो आप लोगों का भी इतना फर्ज बनता है ये सब चीज़ें करने का, ठीक है। फिर इसके अलावा अब मैं बता देता हूँ, हाँ तो हमारे जो पुराने स्टूडेंट हैं आज वो पूरी तरीके से तैयार होंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से नए स्टूडेंट के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। आप लोगों ने क्या किया है, कल पूरे दिन हम लोग क्या करते हैं मैंने तुम्हें बता रखा है। देखो 4 दिन पढ़ना है, ट्यूसडे से लेके फ्राइडे तक, जो आपने किया ही है। पहले 5 दिन पढ़ रहे थे हम, अभी क्या है आप लोगों के सर पे लोड ना बढ़े इसलिए मैंने मंडे को भी ऑफ कर दिया है। अब मैं बता रहा हूं कि आपने जो 3 दिन, जो 4 दिन पढ़ाई की थी मंडे टू फ्राइडे, उसको आपने कल रिवाइज किया होगा। सैटरडे का दिन इसलिए है। आज क्या करना है, आज है संडे, तो जो सैटरडे में रिवाइज किया उसको तो बहुत कम रिवाइज करना है क्योंकि आपने सैटरडे में रिवाइज कर लिया है। पुरानी जितनी भी चीज़ें पढ़ी हुई हैं, चाहे वो स्टैटिक जीके हो, चाहे वो करंट में कोई टॉपिक कंप्लीट कर रखा हो, चाहे वो मैथ्स हो या जो भी चीज़ हो, आप लोगों को आज वो देखना है। और देखना कैसे है, देखो जैसे ये है आर एस अग्रवाल का मैथ, ठीक है। अब एक दिन भी बहुत होता है, शाम को 7 या 8 बजे Test देना है, दिन में एक आध घंटा जरूर सो लेना, कोई टेंशन वाली जरूरत नहीं है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सर पे बस लोड नहीं बढ़ने देना है। आज क्या करोगे, जैसे ये है, मैं बता रहा हूं तुम्हें, ये है हमारे इतने सारे चैप्टर्स, इसमें कुछ चैप्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। जैसे मैंने बता रखा है अगर किसी का मैथ्स वीक है तो उसे कुछ चैप्टर कंप्लीट कर लेने चाहिए, जैसे सिंप्लीफिकेशन वाला है और पाई चार्ट वाला है, टेबल एंड ग्राफ वाला चैप्टर है, तो ये वाले चैप्टर उसे जरूर से जरूर कंप्लीट करने चाहिए। ये मैंने आप लोगों को बता भी रखा था। इसी तरह से प्रॉफिट एंड लॉस। अब मैं बता रहा हूं कि मान लो तुमने सिर्फ 4 चैप्टर मैथ्स में कर रखे हैं, इससे ज़्यादा तुम्हें आता ही नहीं है। पहली बात तो आना चाहिए था क्योंकि अब आने वाला पेपर अगर तुम अभी तक कंप्लीट नहीं कर पाए हो तो बहुत गलत बात है। लेकिन चलो मैंने कहा कि तुम्हें नहीं आता था, तुमने सिर्फ 4 चैप्टर कंप्लीट कर रखे हैं, तो उन 4 चैप्टर्स को तो बहुत अच्छे से तुमने सैटरडे में कर लिया होगा क्योंकि वो सैटरडे इसी दिन ही था। आज जो है जो चैप्टर्स नहीं करे हैं, जैसे कि यहाँ पे रेशियो एंड प्रोपोर्शन है या पार्टनरशिप है या मिक्सचर है, टाइम एंड वर्क है, टाइम एंड डिस्टेंस है, और इसके अलावा एरिया एंड वॉल्यूम, ये बहुत अच्छा है। जैसे जैसे आयत का क्षेत्रफल, ये सारी चीजें, ट्रिगोनोमेट्री के फॉर्मूले, ज्योमेट्री में बेसिक कॉन्सेप्ट्स, इन सारी चीजों को आप लोगों को क्या करना है, पूरे क्वेश्चन नहीं करने, ये सेट नहीं लगाने हैं। आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल जरूर से जरूर देखने हैं। अब जैसे ये है, ये स्टार्टिंग में इसमें कुछ रूल्स दे रखे हैं, ये देखो ये रूल्स दे रखे हैं, तो इनको एक बार जरूर पढ़ना है, इन सारी चीजों को एक बार जरूर देख के जाना है, बस इतना देखना है। इसके अलावा ऊपर से ऐसे ऐसे देख लो। देखो ये जो चीजें हैं जब दोहराया जाता है ना, जब टेस्ट सीरीज में बैठ रहे हैं तो इसे पूरा सोल्व करने की जरूरत नहीं है, बस ये देख लो कि क्या तुम्हें ये क्वेश्चन समझ आ रहा है कि अच्छा अच्छा ऐसे ऐसे हो रखा है, बस हो गया पेज पूरा। फिर इसके अलावा ये पूरा चैप्टर खत्म हो गया, इसके अलावा फिर दूसरे चैप्टर पे पहुंच जाओ। जब आप दूसरे चैप्टर पे पहुंचोगे यहां से एक दो क्वेश्चन करो, और जब आपको दिखता है कि हाँ ये ये कॉन्सेप्ट क्लियर है, ठीक है, इसे करने की जरूरत नहीं है, इसे छोड़ दो। फिर आ जाओ तीसरे चैप्टर पे। जब तीसरे चैप्टर पे आओगे तो यहां से तुम सिर्फ इनके जो बेसिक चीजें हैं इसे करने के बाद इसके एग्जाम्पल कर लो, बस हो गया। इसी तरीके से चौथे चैप्टर पे आओगे, यहां से सिर्फ फॉर्मूले फॉर्मूले देखने, जरा से फॉर्मूले, सारे क्वेश्चन तुम अपने आप कर लोगे। इस तरह से जब तुम देखते हुए जाओगे और लास्ट में जो फॉर्मूले याद करने वाले हैं, जैसे कि कोन का है, स्फेयर का है, गोले का आयतन क्या होता है, अर्धगोले का आयतन क्या होता है, आयत का क्षेत्रफल क्या, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या, ये सारी चीजें, रेक्टेंगल तुमने देखा है, पैरेललोग्राम है, या जितनी भी चीजें हैं, रोम्बस है, इन सारे चीजों के फॉर्मूले जरूर से जरूर देख के जाने हैं। और फॉर्मूले अगर तुम देख लोगे तो उससे ये फायदा होगा कि जब क्वेश्चन आएगा तो पहली बात तो यह है कि तुम्हें छोड़ना ही था वो क्वेश्चन, भाई तुमने चैप्टर कंप्लीट कर नहीं रखा था तो तुम्हारा तो क्वेश्चन वो छूटता ही, लेकिन ये अब तुम्हारे लिए बेनिफिशियल है कि तुम्हारा क्वेश्चन बच गया, ठीक है। तो इस तरह से तुम्हें रिवाइज करना है। अब आती है करंट की बात, तो करंट में जो चीज़ें पढ़ी हुई हैं उन चीज़ों को जरूर देख के जाना है, फालतू नहीं देखना है, आज कुछ नहीं नया नहीं पढ़ना है। अब जैसे मान लो यहां से तुमने नियुक्तियां पढ़ रखी थी, ये नियुक्तियां तुमने पढ़ रखी थी तो इन नियुक्तियों को पढ़ के जाओ। नोबेल पढ़ रखा था, इन नोबेल को पढ़ो, ज्यादा नहीं पढ़ना है। अगर तुमने स्टैटिक जीके में से पार्क कंप्लीट कर रखे थे तो उन पार्क को कंप्लीट कर लो, ठीक है, मतलब एक बार पढ़ लो, ओवर थ्रू हो जाओ। कोई मतलब एक बार ऐसे जाने में क्या जा रहा है कि एक बार अगर तुमने पढ़ लिया कि हाँ भाई इसे इसकी नियुक्ति हुई है, या अंतर्राष्ट्रीय महिलाएं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, महिलाओं से रिलेटेड कि पहली महिला कौन थी, क्या था, भारत में पहला क्या था, ये सारी चीज़ें अगर तुमने बेसिक देख ली, जो पहले पढ़े हुए हैं उन लोगों के लिए बोल रहा हूं मैं, संडे को ये काम करना है आप लोगों को। अब इतना काम हो जाने के बाद जब आपका ये वाला काम हो गया, देखो पढ़ना तो पड़ेगा, ये मत सोचो कि बिना पढ़े कुछ हो जाएगा। सत्तर सत्तर नंबर लिए बैठे हैं लड़के पहले से, और तुम अभी पचास पचपन पे पढ़े हो, तो तुम लोगों को मेहनत तो करनी है। खेल मत समझो, जिंदगी में एक बार चांस मिल रहा है, मैं बता रहा हूं बहुत बड़ा चांस है, इसके बाद चांस नहीं मिलेगा, ठीक है। इतनी बड़ी वैकेंसी ना कभी आई है ना कभी आएगी, ठीक है। तो ये हो गई आप लोगों के लिए बात। आप रिवीजन करके फिर बैठोगे टेस्ट सीरीज में। दिन में अगर एक आध घंटा सोना है, दो घंटे सोना है, आराम से सो, फ्रेश माइंड से शाम को Test देना है सात बजे या आठ बजे, ठीक है। घर वालों से बोल देना है कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, मेरा है पेपर। भाई अब ज़्यादा प्यार व्यार मत दिखाओ, घर वाले भी बोलते हैं तो हाँ उनकी सुन लो, लेकिन अपने काम से काम रखो, अपना मतलब निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तुम्हें। उनका काम है बोलना, उन्हें बोलने दो, तुम्हारा काम है पढ़ना, उनके बोलते हुए भी पढ़ना है, उनके ना बोलते हुए भी पढ़ना है। तुम लोग जब पढ़ के निकल जाओगे, ये वाली चीज़ कर लोगे, आज पूरे दिन तुम्हें जब Test देना है तो ये वाला जब तुम Test कंप्लीट कर लोगे तो फिर उसके बाद आपके ऊपर मन मर्जी है कि आप चाहते हो कि मैं दूसरा Test भी दूं, तो एक डेढ़ घंटे का गैप लो, रात के दस बजे से दूसरा Test दे सकते हो, या फिर मंडे का मैंने पूरे दिन तुम लोगों को एनालिसिस के लिए दे रखा है कि मंडे का पूरा दिन एनालिसिस करना है। अब एनालिसिस कैसे करना है, क्या करना है, इसके बारे में मैं चीज़ें बता देता हूं। देखो, तो चाहे तो आप संडे में ही दो Test दे दो, एक प्रीवियस ईयर वाला दे दो और एक ये वाला दे दो। अगर तुम कहोगे कि भैया तुम सेलेक्ट करके दो कौन सा Test देना है, तो मैं भी सेलेक्ट करके आप लोगों को दे दूंगा Test, ठीक है। तो ये तो रहा आप लोगों का Test का कि कौन सा Test देना है, कैसे Test देना है। मंडे के दिन पूरा दिन मैंने तुम्हें कोई काम नहीं देना है। जो पुराने न्यू स्टूडेंट है उन लोगों को तो मैं लेके आ रहा हूं साथ, तो तुम लोगों को थोड़ी ज़्यादा मेहनत पड़ रही होगी, लेकिन जो पुराने स्टूडेंट है उनके सर पे बिल्कुल भी लोड नहीं है। आप लोगों को मंडे के दिन पूरे दिन एनालिसिस करना है और बहुत अच्छे से एनालिसिस करना है। ऐसे एनालिसिस करना है कि जैसे कि कोई भी चीज़ है, मान लो आज विटामिन से क्वेश्चन पूछा और तुम्हें विटामिन से क्वेश्चन गलत हो गया, तुम्हें लगता है कि मेरा विटामिन का क्वेश्चन हर बार गलत होता है, तो तुम्हें आज विटामिन से सारी चीज़ें लिखनी है। नीर मान लो तुमसे पूछा गया नीरज चोपड़ा किस खेल से संबंधित है, तो तुम्हें यही नहीं पता कि कौन सा खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है, तो आज के दिन तुम्हें पूरा दिन तुम्हारे पास है, तुम ये लिखो कि ये वाला खिलाड़ी इस खेल से संबंधित है। टेक्स्ट बुक में दे रखी है ये चीजें। एक खिलाड़ी पूछा गया, तुम दस खिलाड़ी लिखो कि ये वाले इस खेल से संबंधित है और जो मोस्ट इंपोर्टेंट खिलाड़ी हैं वो। अब होगा क्या, जब तुम नेक्स्ट Test दोगे तो एक तो ये वाला क्वेश्चन कभी गलत नहीं कर पाओगे और अगले Test में तुम्हें ये चीजें लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो लोड तो तुम्हारे पास वैसे ही कम हो गया, तो अगले टेस्टों में लिखने की कम जरूरत पड़ेगी। मैथ्स में बहुत कम है कि कुछ क्वेश्चंस हैं जो तुम्हारे गलत हो रहे हैं, उन वाले क्वेश्चंस को करना है। रीजनिंग में ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं है, जो एक दो क्वेश्चन गलत हो तो आप क्या करोगे, एक नोटबुक बना लो मैथ्स की, और एक मैथ्स और रीजनिंग के लिए एक नोटबुक बना लो, और साइंस और करंट के लिए दूसरी नोटबुक बना लो, ठीक है। ये दो नोटबुक बना लो और आधे आधे पार्ट में बांट लो, आधा पार्ट मैथ्स का, आधा पार्ट रीजनिंग का, आधा पार्ट साइंस का, आधा पार्ट जीके वाला सेक्शन। उसमें तुम चीजें लिखते रहो कि कैसे कैसे क्या क्या चीजें आए। और इस तरह से जब तुम लोग एनालिसिस कर लोगे तो तुम नेक्स्ट वीक देखना, जो नए स्टूडेंट हैं उन आप, आप लोग भी Test दो, आज आप लोग Test दो लेकिन बिना किसी तैयारी के, लेकिन नेक्स्ट वीक मेरी Strategy से चल के फिर आप लोग Test देना। जो नए स्टूडेंट हैं वो भी आज Test देंगे शाम को, ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। टारगेट भले ही मैं आज ना दूं तुम्हें, लेकिन आज तुम लोगों को भी Test देना है। तुम लोग Test दो, लेकिन आज बिना तैयारी के दो, जैसे तुम नॉर्मल Test देते थे ऐसे दो, लेकिन नेक्स्ट Test गारंटी लेता हूं मैं उस चीज की, नेक्स्ट Test में तुम्हारी रैंक भी इंप्रूव होगी, तुम्हारे मार्क्स भी इंप्रूव होंगे, ठीक है।
अपने साथ लोगों को जोड़ लो जितने लोगों को जोड़ना चाहते हो, और जिससे कि जैसे अभी नए स्टूडेंट को प्रॉब्लम हो रही है ना, बाद में तुम्हें भी प्रॉब्लम होगी जब नए स्टूडेंट आएंगे। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं जो लोग आना चाहते हैं वो अभी आ जाएं, अभी सब कुछ हो जाएगा। बाद में बरसाती मेंढक बनने से कोई फायदा नहीं है कि एडमिट कार्ड आ गया अब पढ़ाओ, एग्जाम डेट आ गई अब पढ़ाओ, कुछ नहीं होना भाई। लगातार कंटिन्यूसली तुम चलते रहो, बहुत बहुत अच्छे से तैयारी हो जाएगी। और मैं जो टारगेट देता हूं वो तुम कहीं से भी कंप्लीट करो, इससे कोई मतलब नहीं है। जिन चीज़ों पे मैं वीडियो प्रोवाइड करा सकता हूं वो वीडियो पे मैं प्रोवाइड कराऊंगा। टेस्ट सीरीज में जिन क्वेश्चंस पे अटकोगे आप इतना कर लो।
तो बस प्रॉब्लम होगी।
अगर फुल एनालिसिस की बात होगी तो शाम को भले ही एक वीडियो और प्रोवाइड करा दूंगा कि कैसे एनालिसिस करना है, आप क्या करना है, क्योंकि हमें नेक्स्ट वीक बहुत अच्छे रिजल्ट चाहिए, सबसे हमें बेस्ट रिजल्ट चाहिए नेक्स्ट वीक। तो नए वाले स्टूडेंट को भी देखो, पुराने वाले स्टूडेंट में तो बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट दिखेगा, लेकिन नए वाले स्टूडेंट में भी बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट दिखेगा। क्यों? क्योंकि इस बार तुम टेस्ट दोगे ऐसे ही, नेक्स्ट टाइम दोगे हमारे तरीके से टेस्ट, तो आप लोगों को इंप्रूवमेंट दिखना तय है। तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं। आज ट्रायंगुलर नंबर की वीडियो आ सकती है, आज बहुत सारी वीडियो आएंगी, घर पे आया हुआ हूँ तो सारी चीज़ें आप लोगों को लगातार देखने को मिलती रहेंगी।